नमस्कार दोस्तों फॉलिक एसिड को विटामिन B9 के नाम से भी जाना जाता है फॉलिक एसिड शरीर में नई रेड ब्लड सेल्स को बनाने में मदद करता है रेड ब्लड सेल्स पूरे शरीर में ऑक्सीजन को ले जाती है यदि शरीर में Red Blood Cells पर्याप मात्रा में नहीं बनती है, तो शरीर में खून की कमी हो सकती है. शरीर में Folic Acid की कमी होने पर शरीर में बहुत ज्यादा थकान होना, शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी होना, ध्यान लगाने में दिक्कत होना, सिरदर्द रहना, तवचा और आंखों में पीलापन होना, घबराहट होना, जीब और मुं के अंदर घाव होना, हैर फॉल होना आदी लक्षन शरीर में Folic Acid की कमी होने पर हो सकते हैं, इसके अलावा जिन व्यक्तियों में Folic Acid की कमी होती है, उन व्यक्तियों में डिप्रेशन होने का जोखिम भी अधिक हो जाता है, प्रेगनेंट महिलाओं के लिए Folic Acid को लेना बहुत जरूरी होता है, इससे होने व डिफेक्ट्स जैसे Spina Bifida और Anencephaly हो सकता है, Spina Bifida होने पर बच्चे की रीड की हड़ी मा के गर्प में अच्छी तरह से विक्सित नहीं हो पाती है, या अच्छी तरह से बंद नहीं हो पाती है, और Spinal Cord के टिशूज में बाहर की तरफ एक उभार सा हो जाता है, Spina Bifida की वज़ा से बच्चे के पैरों में लखवा भी लग सकता है, हालांकी गर्भावस्था के दौरान अल्ट्रासाउंड टेस्ट के जरिये Spina Bifida का पता लगाया जा सकता है, लेकिन कभी कभी जन्म के बाद ही Spina Bifida का पता चलता है, Anencephaly में बच्चे का दिमाग और सिर्फ उसके अलावा GoodWit Tablet बच्चे में Cleft Lip और Cleft Palette से भी बचाव करती है, Cleft Lip और Cleft Palette में बच्चे के होंट या तालू अच्छी तरह से विक्सित नहीं हो पाते हैं, और उनमें एक कट लगा होता है, यहां समस्या भी बच्चे को मा के पेट में ही होती है, लेकिन इस समस्या को जन्म के बाद सरजरी की मदद से ठीक किया जा सकता है, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, अब हम डिसकस करेंगे की GoodWit Tablet को कैसे लेना recommended होता है, GoodWit Tablet को खाना खाने से प ज्यादातर प्रेगनन्ट महिलाओं को डॉक्टर गुडवit Tablet को प्रेगनन्ट होने से तीन महीने पहले ही शुरू करने की सलाँ देते हैं, और प्रेगनन्सी के बारहवे सब्ताह तक बन्द करने की सला देते हैं, क्योंकि प्रेगनेंसी के बारवे सब्ताह तक शिशु की रीड की हड़ी का विकास पूरा हो चुका होता है हालांकि गुडविट टैबलेट को प्रेगनेंसी के पूरे 9 महिने तक भी लिया जा सकता है इसकी वजह से मा या शिशु को कोई नुकसान नहीं होता है गुडविट टैबलेट की डोज, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको गुडविट टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए अगर आप शरीर में फॉलिक एसिड की कमी को प्राकृतिक खादय पदार्थों से पूरा करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कच्ची हरी पत्तिदार सबजियों, कच्चे फलों और काजू बादाम वा अन्य ड्राइ फ्रूट्स का सेवन परियाप मात्रा में करना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि गुडविट टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं वैसे गुडविट टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं क्योंकि फॉलिक एसिड एक वाटर सॉल्यूबल विटामिन है और शरीर में फॉलिक एसिड की मात्रा ज्यादा होने पर यह पेशाप के रास्ते शरीर से बाहर निकल जाता है और शरीर में कोई नुकसान नहीं पहुँचाता है अब हम डिसकस करेंगे कि गुडविट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए लगातार ज्यादा लंबे समय तक यानी लगातार तीन महीने से ज्यादा गुडविट टैबलेट को डॉक्टर की सला के बिना नहीं लेना चाहिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए गुडविट टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित है इसलिए जरूरत पढ़ने पर डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को गुडविट टैबलेट को लेने की सला दे सकता है विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका गुडविट टैबलेट से समबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं